Hello guys, welcome back to my channel the Market Stocker. इस वीडियो में बात करने वाले हैं CDSL share के बारे में। आप लोगों को पता ही होगा इसका कल रिजल्ट आया है, तो पहले तो मैं इसके रिजल्ट के बारे में बात करूंगा कि कैसे इसके नंबर्स आए हैं, then आप लोगों को बताऊंगा कि आपको एंट्री कहां पे लेनी है अगर आप ये स्टॉक चाहते हैं तो। आप लोगों को सिंपल ये तो पता ही होगा कि ये काम क्या करता है। जितने ज़्यादा स्टॉक मार्केट के लिए नए नए अकाउंट ओपन होंगे उतना ही इस स्टॉक के लिए फ़ायदा होगा। तो देख लेते हैं हम इसके आ, कैसे रिजल्ट आए हुए हैं भैया। सो ये क्वार्टरली रिजल्ट है, आप लोग सेल्स में देख सकते हैं। दिसंबर 2020 से हम चेक करते हैं। Eighty six, one zero three, one one seven, one four six, one five two, then one thirty seven. मतलब इस क्वार्टर में आ, इसके सेल्स में गिरावट देखने को मिल रही है। एक्सपेंसेस देख सकते हैं, एक्सपेंसेस में भी गिरावट देखने को मिल रही है। पिछले क्वार्टर में था 49, अभी है 46। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट क्वार्टर में ये था 103 एंड इस क्वार्टर में गिर के हो गया 90। तो ये थोड़ा सा हमें टेंशन देने वाली बात है। आ, ये सारे फिगर्स करोड़ में हैं। अगर नेट प्रॉफिट की बात करें, ये देख सकते हैं नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट क्वार्टर में था ये 86, उससे पहले था 64 एंड अभी ये हो गया है 84। मतलब नेट प्रॉफिट भी इनका गिरा है क्वार्टरली बेस पे। अर्निंग पर शेयर भी डिग्रीज दिखा रहा है। क्वार्टरली बेस पे देखें तो कंपनी थोड़ा सा अंडर परफॉर्म की है। अभी ईयरली देख लेते हैं कि कंपनी ने कैसा परफॉर्म किया है। तो सेल्स की बात करें तो मार्च 2021 में ये 344 था, अभी बढ़ के ये हो गया 551। सारे फिगर्स करोड़ में हैं, तो इस बात का आप पहले से ध्यान रखिए। एक्सपेंसेस की बात करें तो एक्सपेंसेस भी बढ़ के 132 से 186 हो गए हैं। एक्सपेंसेस भी लगातार बढ़ रहे हैं इस कंपनी के। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें तो लास्ट ईयर था ये 212 एंड अभी है 365। बहुत अच्छा ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो आप देख सकते हैं लास्ट क्वार्टर में था ये 200, उससे पहले था 100 एंड अभी 300, मतलब गजब का इसमें तेज़ी देखने को मिल रहा है। एक और इम्पोर्टेंट बात जो आप लोगों को ध्यान रखनी है कि इस कंपनी का रिजर्व लगातार बढ़ रहा है। लास्ट ईयर था 773, अभी बढ़ के हो गया 988 और कंपनी के पास बोरोइंग कुछ नहीं है, तो कोई डेप्ट फ्री कंपनी है, जो कि हर एक बंदे को देखना चाहिए कि कंपनी डेप्ट फ्री है या नहीं जब भी उसको इन्वेस्ट करना है उस कंपनी में। आ, अभी देख लेते हैं इसके चार्ट के बारे में कि चार्ट क्या हमको बोलता है भैया, because हमें तो एट लास्ट पैसे कमाने से मतलब है, कंपनी क्या कर रही है वो सब ठीक है, बट हम पैसे कैसे कमा पाएंगे वो इम्पोर्टेंट है। तो आप देख सकते हैं ये है CDSL का चार्ट और पिछले काफ़ी टाइम से लगभग कब से ये गिर रहा है स्टॉक, मार्च मिड से ये स्टॉक लगातार गिर रहा है और आप देख सकते हैं मैंने ऑलरेडी पावर पैटर्न बना के रखे हुए हैं जहां से ये वापस आके तेजी बना के अच्छे खासे रिटर्न लोगों को दिया है। सो, अगर अभी ये स्टॉक आपका आता है जिस जोन पे मैंने मार्क किया है, प्राइस बता देता हूँ मैं आप लोगों को ताकि ज़्यादा कन्फ्यूजन ना हो।
तो ये है अराउंड 350 के आसपास। अभी स्टॉक चल रहा है 380 के आसपास। अगर 350 के पास आता है तो आप इसमें अपना पहला पोजीशन बना सकते हैं। अगर आप इसमें उस टाइम पोजीशन बनाएंगे जब ये 350 के आसपास होगा तो आप देख सकते हैं टारगेट इसका 25% का है। प्लस मुझे ऐसा लगता है कि एल आई सी I P O से इसको फ़ायदा होगा, हो सकता है ये 3-4 दिन के अंदर वापस से भागने को रेडी हो जाए। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? मैं इसलिए बोल रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं कि डाउ जोन्स में भारी गिरावट हुई है फ्राइडे को, नैस्डैक में भी भारी गिरावट हुई है, तो हो सकता है कि मंडे को इस शेयर में भी गिरावट हो और ये वापस से 350 को टच करके वापस चला जाए, क्योंकि एल आई सी के I P O तो बहुत सारे डीमेट अकाउंट ओपन होने वाले हैं, जिससे मुझे ऐसा एक्सपेक्टेशन है कि इस स्टॉक में वापस से तेज़ी हो सकती है। तो आप लोग अपनी नज़र बना के रखें, अगर वापस से 350 के आसपास आता है तो इसमें बाइंग अपॉर्चुनिटी बन सकती है, ऐसा मेरा मानना है। अगर आएगा तो मैं इसमें अपनी पोजीशन बनाऊंगा। अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अगर कोई क्वेश्चन है तो मेरे से कमेंट सेक्शन में आप लोग पूछ सकते हैं। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।